सलाम icons आप दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ लाई हूँ कीमा गोजीया रेसीपी ये ईक बहुत ही सॉफट होती है इसकी स्टफिंग की रेसीपी मैंने कीमा किस तरह से बनाया है मैंने अपलोड कर दिया है तो उसकी लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे द और उसको जब हम गुंदेंगे तो गुंदने के लिए हम गरम पानी के इस्तेमाल करेंगे वैसे तो आप नॉर्मल वाटर से भी से गुंद सकते हैं कोई मसला तो नहीं है लेकिन गरम पानी से गुंदने से और ज़दा सौफ्ट होंगे लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके चावल काटा जादा अच्छी कॉलिटी का है तो आप वैसे आप नॉर्मल वाटर से भी गुंद सकते हैं मैं यहां इसे स्पेचुला से इसलिए कर रही हूं कि पानी थोड़ा गरम था इसलिए में इस स्पेचुला से कर रही हूं उसके बाद जब थोड़ा सा नॉर तो हम इसे हाथ से गुंद देंगे यहां बरतन चोटा था तो मैंने इसे बड़े बरतन में कर दिया है आटे को बिलकुल अच्छी तरह से गुंद दिना है थोड़ा सा सौफ्ट हो रहेगा और जब हमारा आटा गुंद जाएगा तो हमने इसके चोटे से पेड़े बना लेने इसलिए इसे जितना ज़ादा पतला कर सकते हैं उतना ज़ादा पतला ही करना है बहतर है इसे हाथ से ही ठोका जाता है तो आप इसे हाथों की मदद से ही पतला करती रही है तो मैं इसके अंदर अपनी कीमे की स्टफिंग को भरूंगी स्टफिंग की कॉंड़िटी आप अप बनाया जा सकता है हम दो शेप में बनाते हैं एक तो यह वाला शेप हो गया एक आगे आपको दूसरा दिखाई देगा गुजिया का यह शेप ही वैसे ज्यादा अच्छा लगता है दिकनी में इच्छा लगता है और खाने में तो वैसे दोनों टेस्टेम ही होगा अगर आप इस रेसिप को पहले से जानते हो तो मझे कमेंट में बताईए कि आप इसे पहले से जानते थे क्योंकि बहुत सारे लोग यह रेसिपी नहीं जानते हैं क्योंकि यह बेसिकली उत्तर परदेश की रेसिपी है और इसे जादा लोग जानते नहीं है यानि पूरी इंडिया वा यहां मैंने सारे ही तयार कर लिए हैं अब हमने इसको बनाना है तो इसे फ्राय नहीं करना है बलके स्टीम करना है तो मैंने इडली मेकर में नीचे थोड़ा सा पानी रखा है उसके बाद हर एक पर एक गुजिया को रखकर उसे स्टीम कर देंगे 10-15 मिनट के लिए उसके ग्रीन चटनी के साथ सर्फ कर ये और मैं क्या करती हूं ग्रीन चटनी और सॉस को मिला कर सर्फ करती हूं तो यह और ज्यादा टेस्टी लगता है उसके साथ भी तो आप ट्राइ कीजिए अपने घर पर और